Welcome back everyone, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। उम्मीद करते हैं आप बहुत बढ़िया होंगे। हमारी स्किन का कलर कोई भी हो, सारे ब्यूटीफुल लगते हैं। आपका कॉम्प्लेक्शन फेयर है, डस्की है, वीटिश है, सब बहुत ब्यूटीफुल लगते हैं। बट अगर कलर इवन ना हो तो वो बहुत बुरा लगता है और एम्बैरेसिंग हो सकता है। आपका मन ही नहीं करेगा मैं बिना मेकअप के घर के बाहर भी निकलूं। आपका आधा फेस ग्लो कर रहा है प्रॉपरली और आधा डार्क अपेयर हो रहा होता है, तो बहुत वियर्ड सा लगता है। पहले आपको बताते हैं कि आखिर होता क्यों है। हमारी जो स्किन है ना, वो मेलानिन प्रोड्यूस करती है। जब मेलानिन की प्रोडक्शन एक जगह ज़्यादा हो जाती है ना, तो कलर अनइवन सा लगने लग जाता है। ये मेलानिन पिगमेंट जो प्रोड्यूस होता है, ये होता है स्पेशल सेल्स के द्वारा, और जब वो डैमेज हो जाते हैं ना, तो मेलानिन की प्रोडक्शन बढ़ जाती है और हमारा कलर अनइवन होने लग जाता है, तो वो बहुत बुरा लगने लग जाता है। सबसे स्टबन होती है जो Mouth के अराउंड वाली pigmentation होती है ना, इसको हटाना बहुत हार्ड होता है। जो लोग ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं वो बात से रिलेट कर पाएंगे, उन्होंने दुनिया जहां की क्रीमें यूज की होंगी विद नो रिजल्ट्स। हमारे पास इनफैक्ट कमेंट्स भी बहुत आते हैं कि pigmentation around mouth कैसे हटाई जाए, हमने इतनी चीज़ें यूज कर ली फिर भी कोई रिजल्ट नहीं मिला। हम आपको आज होम रेमेडीज बताने वाले हैं। ये होम रेमेडीज किसी भी कॉस्मेटिक प्रोडक्ट से ज़्यादा इफेक्टिव होगी और आपको लॉन्ग रन में भी बहुत फायदा देने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो और आपको बताते हैं home remedies to remove pigmentation around mouth. अपने होम रेमेडीज की तरफ आगे बढ़ने से पहले आपको कुछ बेसिक टिप्स दे देते हैं। अगर आपकी पिगमेंटेड स्किन है तो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सन में जब आप बाहर निकलें हमेशा एसपीएफ लगाकर रखें और साथ साथ वो ब्रॉड स्पेक्ट्रम होना चाहिए, तभी आपकी स्किन को प्रोटेक्ट कर पाएगा। टिप नंबर टू, हमेशा अपनी स्किन को प्रॉपरली मॉइस्चराइज रखो। ड्राई स्किन बहुत बड़ा रीजन होता है pigmentation का। टिप नंबर थ्री, बहुत सी मेडिकेशंस या कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट रीजन होते हैं pigmentation का। तो अगर आपने कोई भी नया कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट यूज करना शुरू किया है या कोई नई मेडिकेशन शुरू की है तो आप ध्यान रखो कहीं उससे आपको pigmentation तो नहीं हो रही, क्या पता आपकी pigmentation उन्हीं प्रोडक्ट से स्टार्ट हो रही हो। और अगर ऐसा हो रहा है तो आप उसी वक्त उसको डिसकंटिन्यू कर दो, तभी आप अपनी स्किन को pigmentation से रोक पाओगे। टिप नंबर फोर, एक्सफोलिएशन बहुत जरूरी होती है पिगमेंटेड स्किन के लिए, बट जेंटली। कभी भी आपने ओवर प्रेशर नहीं लगाना वाइल एक्सफोलिएटिंग, वरना आप pigmentation हटाने की बजाय अपनी स्किन को डैमेज कर बैठोगे। हमारी होम रेमेडीज आज टोटल दो स्टेप में रहने वाली है। पहले हम आपके लिए एक डीआईवाई फेस स्क्रब रेडी करेंगे to remove face pigmentation, and second हम डीआईवाई फेस पैक रेडी करेंगे to remove pigmentation around mouth. Step number one, DIY face scrub. इसके लिए आपको टोटल तीन इंग्रेडिएंट्स की जरूरत पड़ने वाली है। Number one yogurt, number two sugar and number three half lemon. आपने योगर्ट का लेना है एक चम्मच और एक चम्मच उसमें लेना है शुगर, उनको प्रॉपरली मिक्स कर लो। आपका एक शुगर स्क्रब रेडी सा हो जाएगा। आपने माइल्ड एक्सफोलिएटिंग करनी है, जैसे मैंने अभी टिप्स में भी बताया, ओवर एक्सफोलिएट नहीं करना। आप सर्कुलर मोशन में अपनी स्किन में मसाज करो और उसको पाँच से दस मिनट के लिए लीव ऑन कर दो। फिर जो हमने लेमन आपका हाफ साइड रखवा है उसको लो और आप स्क्रबिंग करना शुरू कर दो। लेमन से प्रेस करो और उसको रोटेट करने लग जाओ अपनी स्किन पे। जो लेमन होता है ना, वो रिच इन विटामिन सी होता है और सिट्रिक एसिड होता है, जो आपकी स्किन से pigmentation को भी लाइटन अप करता है और जो आप एक्सफोलिएटिंग कर रहे हो ना, उसका रिजल्ट भी बहुत बढ़ा देता है। ये वाला स्टेप जो है, ये दोनों स्टेप्स आप हफ्ते में दो बार फॉलो कर सकते हो और आपकी pigmentation around mouth बहुत इफेक्टिवली रिड्यूस हो जाएगी। जैसे आपकी स्क्रबिंग कंप्लीट हो गई है, बारी आती है स्टेप टू की।
जब भी हम स्क्रबिंग करते हैं हमारे पोर्स प्रॉपर्ली क्लेंस तो हो जाते हैं बट ओपन भी हो जाते हैं। तो एक फेस पैक बहुत जरूरी हो जाता है ताकि आपके पोर्स श्रिंक रहें और पोर्स टाइटन अप रहे। फिर बारी आती है स्टेप टू की। इसके लिए आपको टोटल जरूरत है चार इंग्रेडिएंट्स की। सबसे पहले आपको चाहिए एक चम्मच सैंडलवुड पाउडर, आपको साथ में चाहिए हाफ पपाया और साथ में चाहिए एक आलू और चाहिए एक चम्मच हनी। अब आपने करना क्या आपको वो बताते हैं। सबसे पहले आप आलू लो, उसको कद्दूकस करके उसका रस निकाल लो, आपको अराउंड दो चम्मच चाहिए होगा। देन आपने पपाया को ग्रेट करके उसका रस निकालना है अराउंड दो चम्मच। फिर आपने लेना है दो चम्मच चंदन पाउडर। इनको आप प्रॉपरली मिक्स कर लो उनके साथ और अच्छे से मिक्स कर लो। एक बढ़िया वाला पेस्ट आपका रेडी हो जाएगा। उसमें आपने डालना है one spoon of honey. Honey अगर आपको सूट नहीं करे तो आप ग्लिसरीन डाल सकते हो एक चम्मच। प्रॉपरली इनको मिक्स कर लो, आपका anti pigmentation pack properly ready हो चुका है। आप इसको ऑल ओवर द फेस लगा सकते हो, आप एक्स्ट्रा फोकस कर सकते हो अराउंड द पिगमेंटेड एरिया, जहां pigmentation होती है वहां आप एक्स्ट्रा मसाज कर सकते हो। इसको 20 से 30 मिनट के लिए लीव ऑन करो, ये सूख जाएगा। देन आप इसको मसाज करके वॉश ऑफ कर सकते हो। ये जो रेमेडी आप हफ्ते में आराम से दो से तीन बार फॉलो कर सकते हो बिकॉज ये ऑल हर्बल इंग्रेडिएंट्स है। और आपने एक चीज का जरूर ध्यान रखना है, जब भी आप स्क्रबिंग करते हो, जो हमने स्टेप वन में बताई है, उसके बाद स्टेप टू जरूर फॉलो करना है ताकि आपके पोर्स भी प्रॉपर टाइटन रहे और आपकी pigmentation, dark spots around the mouth properly remove हो जाए। हमने मेक श्योर करा है जो होम रेमेडीज हम आपको बताएं, आपको बिल्कुल मुश्किल ना हो प्रोडक्ट्स इकट्ठे करने में। आप आराम से अपनी किचन में जाओ और सारे प्रोडक्ट इजीली आपको मिल जाए। हम मेक श्योर करते हैं कि हमारे प्रोडक्ट्स के लिए आपको कभी भटकना ना पड़े। अगर आपके पास सैंडलवुड पाउडर मिसिंग हो, आप प्योर वाला लेना चाह रहे हैं तो वो आप हमसे ऑर्डर कर सकते हैं। हम ऑल इंडिया डिलीवरी करते हैं। डिलीवरी की सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसके अलावा कोई भी कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट अगर आप लेने का प्लान कर रहे हैं, हमारी ऑल इंडिया डिलीवरी है, तो आप बिना सोचे हमारे व्हाट्सएप नंबर पर हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और अपने घर बैठे प्रोडक्ट्स ऑर्डर कर सकते हैं। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। अपने उन फ्रेंड्स को जरूर बताएं जो pigmentation की प्रॉब्लम बहुत सालों से फेस कर रहे हैं विद नो रिजल्ट्स। हम आपसे मिलेंगे बहुत जल्दी अगली वीडियो में। Until next time, this is your host Rohit Sachdeva. Goodbye.